Guys, welcome to my YouTube channel Sibgha Mathematics Tips. आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे सबसेट। सबसेट क्या होता है? सबसेट के अगर मैं आपको ऐसे ही कंसेप्ट बताऊं तो हमारे पास कोई भी एक सेट हो ए और उसमें हमारे पास कुछ एलिमेंट्स हैं, डिस्टिंक्ट एलिमेंट्स हैं। अगर हम उस डिस्टिंक्ट एलिमेंट्स में से दो तीन एलिमेंट्स का एक और सेट बना लें तो वो उसका सबसेट बन जाएगा। वो सपोज हमने वो नेक्स्ट सेट जो बनाया था बी, तो वो सबसेट बन जाएगा ए का। The set ए, कोई भी सेट है ए, वो हमारे पास सबसेट होगा सेट बी का, क्योंकि हमने बी एक ऐसा सब ऐसा सेट बनाया जिसमें ए में से ही दो तीन एलिमेंट्स ले लिए तो बी उस सेट ए का सबसेट बन जाएगा। सबसेट को डिनोट करते हैं ऐसे कि ए सबसेट है बी का। एवरी एलिमेंट ऑफ ए, देखिए ना, every element of A is also an element of B, मतलब सेट ए हमारे पास बड़ा सेट है और उसके कुछ एलिमेंट्स बी में हैं, तो बी का हर एलिमेंट सेट ए में तो होगा, क्योंकि हमने बी के एलिमेंट्स उठाए ही सेट ए से थे। तो A is a subset of B, A subset होगा बी से, we say that B is the super set of A. क्यों बी सुपर सेट क्यों बनेगा? क्योंकि बी के हर एलिमेंट्स तो हमने सेट ए से ही लिए हैं, और जब बी सुपर सेट होगा तो उसको ऐसे डिनोट करेंगे, बी पहले आ जाएगा और ये साइन जो है वो सबसेट का था तो बी सुपर बन गया, तो ये ए क्लियर करते हैं। Every set B is a subset of itself, her set B जो है वो खुद का ही सबसेट होता है। सपोज ए वो भी खुद का सबसेट है, इटसेल्फ सबसेट होता है। हर सेट बी जो है वो इटसेल्फ सबसेट होता है, जैसे बी जो है सबसेट है बी का। एग्जाम एग्जाम्पल हमारे पास है ए सेट है, इसमें एलिमेंट्स है one two three four, B set है वन टू थ्री फोर, तो ए सबसेट है बी का। इसी तरह से अगर मैं ए में से एक और सेट बनाती हूँ, सपोज बी इक्वल है टू थ्री, तो भी हम कहेंगे कि ए सबसेट है बी का, because ए एक बी के हर एलिमेंट सेट ए में तो है ना, बी वो सेट बनेगा जो सेट ए के एलिमेंट्स में से हम बनाएंगे, ठीक है, तब हम कहते हैं कि ए सबसेट है बी का। बी में कोई एक्स्ट्रा एलिमेंट नहीं होंगे, बी में अगर वही एलिमेंट आते हैं जो हम सेट ए से लेंगे तब हम कहेंगे कि ए सबसेट है सेट बी का, ठीक है। और हर सेल्फ हर सेट खुद का इटसेल्फ सबसेट भी होता है। आज के लिए इतना ही काफ़ी है। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। अल्लाह हाफिज़।